जय हिंद। पिछला वाले वीडियो में हमने नागरी लिपि जो कि एक निबंध है, इसके सब ओब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा कर चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा करेंगे जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं और जिनके पूछे जाने की संभावनाएं भी सबसे अधिक हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा, देवनागरी लिपि के अक्षरों में स्थिरता कब आई? ये क्वेश्चन अभी तक बोर्ड में दो बार पूछा गया है और इसके पूछे जाने की संभावनाएं भी सबसे अधिक हैं। करीब दो सदी पहले जब देवनागरी लिपि के टाइप बने और इसमें पुस्तक छपने लगी तब इस लिपि के अक्षरों में स्थिरता आ गई। देवनागरी लिपि के स्थिर अक्षरों में स्थिरता कब आई? जब इसके टाइपराइटर बने और जब बुक छपे तब इसके अक्षरों में स्थिरता आ गई। स्थिरता आने का मतलब है कि कोई नया शब्द जोड़ना या निकालना या उसे चेंज करना थोड़ा थोड़ा बंद हो गया, इसको स्थिरता आना कहते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि में कौन सी भाषाएं लिखी जाती हैं? अभी तक ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए देवनागरी लिपि में हिंदी, संस्कृत, मराठी, नेपाली, नेवारी, गुजराती आदि भाषाएं लिखी जाती हैं। ये देवनागरी लिपि में इतनी सारी भाषाएं लिखी जाती हैं और जो जो भाषाएं लिखी जाती हैं उनका ही बस हमें आंसर में नाम लिख देना है। देखिए थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है, लेखक ने किन भारतीय लिपियों से देवनागरी का संबंध बताया है? यानी कौन कौन सी भारतीय लिपियां हैं जो देवनागरी से संबंधित हैं? तो लेखक ने गुप्तकालीन ब्राह्म, ब्राह्मी लिपि और सॉरी तथा बाद की सिद्धम लिपि से देवनागरी का संबंध बताया है। किस किस से संबंध बताया है? तो ब्राह्मी लिपि और सिद्धम लिपि से लेखक ने देवनागरी लिपि का संबंध बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरी लिपि एक सार्वदेशिक लिपि थी। इस क्वेश्चन का आपके एग्जाम में आने का सबसे ज़्यादा संभावना है क्योंकि अभी तक ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया और वो भी 2011 में या शायद ट्वेल्थ में पूछा गया था, 2011 और 12 में पूछा गया था। तो इस क्वेश्चन के आने की संभावना सबसे अधिक है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। नागरी लिपि कब एक सार्वदेशिक लिपि थी? लेखक का मानना है कि आठवीं नौवीं सदी में नागरी लिपि एक सार्वदेशिक लिपि थी। यानी पूछने का तात्पर्य है क्वेश्चन का कि नागरी लिपि किस समय हमारे संपूर्ण देश में उपयोग की जाती थी। तो लेखक ने ऐसा बताया है कि आठवीं और नौवीं सदी में नागरी लिपि संपूर्ण देश में यूज की जाती थी। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन है, उत्तर भारत में किन शासकों के प्राचीन ना, नागरी लेख प्राप्त होते हैं? तो उत्तर भारत में मेवाड़ के गुहिल, सांभर, अजमेर के चौहान, कन्नौज के गहड़वाल, गहड़वाल, काठियावाड़, गुजरात के सोलंकी, आबू के परमार, जेजाकुभक्ति, जेजाक भुक्ति, जेजाक भुक्ति बुंदेलखंड के चंदेल शासकों के लेख नागरी लिपि में प्राप्त होते हैं। यानी क्वेश्चन का पूछना का तात्पर्य है कि कौन कौन से शासक हैं जिनका लेख जो है वो नागरी लिपि में लिखा हुआ है। तो ये सब जो शासक हैं इनका हमें बस नाम लिख देना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कल का नेक्स्ट प्रीवियस वीडियो का एच डब्ल्यू क्वेश्चन था हमारा, श्रीनिवास जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था? तो इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार 1968 में मिला था। ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। आई होप आपने पिछले पिछले वीडियो के कमेंट में इसका आंसर मेंशन किया होगा। आज का एच डब्ल्यू क्वेश्चन, आज का एच डब्ल्यू क्वेश्चन है, देखिए मदन हक्का बक्का क्यों रह गया? इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट में लिखिए, वरना जाके हमारा वीडियो देखिए कौन बीस के दांत, प्रॉपर एक्सप्लेन करके सारांश के साथ ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के साथ यूट्यूब चैनल पर अपलोड है, आप वहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बहादुर, जो कि एक कहानी है, किसके द्वारा लिखी है, अमरकांत, के लेखक परिचय और सारांश की चर्चा करेंगे, जिसे देखने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय हिंद, मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।